चांद के सफर के बारे में जानने से पहले थोड़ा सोचते हैं कि कैसे हम तारों के करीब पहुँचे पहले एरप्लेन से लेकर आज के फाइटर, जेट्स और रॉकेट्स तक इंसानों ने एरोस्पेस टेकनोलोजी में कमाल कर दिया है सोचो, आप रनवे पे खड़े हो, आसमान देख रहे हो और आपको पता है कि ये मशीन्स हमें अंतरिक्ष तक ले जाएंगे हर एक मशीन, आसमान और उससे भी आगे जाने की हमारी कोशिशों का एक माइल स्टोन है इस वीडियो में हम देखेंगे कि ये अलग-अलग फ्लाइंग वेहिकल्स कैसे अलग है और चांद तक जाने के लिए क्या चाहिए तैयार हो जाओ, क्योंकि ये स्पेस ट्रैवल के पास्ट और फ्यूचर का एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग सफर होने वाला है कभी सोचा है कि अलग-अलग फ्लाइंग वेहिकल्स से चांद तक जाने में कितना समय लगेगा सोचो, धर्ती को पीछे छोड़कर अंतरिक्ष में जाने का कैसा मज़ा आएगा हम धर्ती से चांद तक के सफर को एक्स्प्लोर करेंगे और उन मेठर्ड्स और टेक्नॉलोजीज को समझेंगे जो इसे पॉसिबल बनाते हैं ये दूरी लग-भग 3,84,400 किलोमीटर है या 2,38,855 मील सोचो, आप एक कमर्शल एरप्लेन में जा रहे हैं ये एरप्लेन लग-भग 900 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से उड़ते हैं चांद तक पहुँचने में लग-भग 18 दिन लगेंगे अब बात करते हैं एक पावरफुल मिलिटरी जेट फाइटर की ये हाई स्पीड एरप्लेन बहुत तेज गती से उड़ सकते हैं इतनी स्पीड में भी इस सफर में लग-भग सारे 6 दिन लगेंगे ये अभी भी एक बहुत लंबा सफर है अब बात करते हैं रॉकेट्स की ये कमाल की मशीन इंसानी दिमाग और जुनून का सबसे बड़ा एक्जामपल है पृत्वी के गुरुत्वा कर्शन से बाहर निकलने के लिए रॉकेट्स 28,000 किलोमीटर प्रती घंटे की स्पीड तक पहुँच सकते हैं इस स्पीड का मतलब है चांद तक जाने में लगभग 13.7 घंटे लगेंगे सोचो टेकनोलोजी में इतनी तरक्की के साथ कौन जाने स्पेस ट्रैवल का फ्यूचर क्या होगा संभावनाएं अनंत है चांद का सफर हमारी कलपनाओं को बढ़ाता है और हमें अपनी दुनिया से आगे एक्स्प्लोर करने के लिए प्रेरित करता है हमारे साथ जुटने के लिए धन्यवाद बड़े सपने देखते रहिए और ब्रहमान को एक्स्प्लोर करते रहिए फिर मिलेंगे देखने के लिए धन्यवाद अगर आपको पसंद आया तो लाइक और सब्सक्राइब करें वरना एलियन्स आपको ले जाएंगे